चुनाव प्रचार से लौटते समय मेरी गाड़ी पर आक्रमण किया गया। इस घटना में सेना के रिटायर कैप्टन जगन्नाथ सिंह घायल हुए। उस आक्रमण में चार लोग मारे गए। उसरी चट्टी हत्याकांड ये 2001 में मुख्तार अंसारी की हत्या करने के उद्देश्य से Brijesh Singh, त्रिभुवन सिंह और उनकी गैंग ने अटैक किया था। Brijesh Singh, त्रिभुवन सिंह, इनकी एक गैंग है और इस गैंग में जो जघन्य घटनाओं को अंजाम देने वाले एलिमेंट हैं और उनकी पीछे से पूरी पुश्तपनाही करने वाले भी राजनीति के गलियारे में प्रभावशाली लोग हैं।
मामला Usri Chatti Kand का विचाराधीन था यहाँ लोकल कोर्ट में, जिसको लेकर के हाई कोर्ट ने 19 तारीख को एक डिसीजन दिया है कि अगले आदेश तक उसकी सुनवाई को रोक दिया जाएगा लोअर कोर्ट में। और साथ ही साथ उसमें ये अप्रीहेंशन दिखाया गया है याचिकाकर्ता की तरफ से कि आप और आपकी फैमिली पॉलिटिकली बहुत इन्फ्लुएंस है, जिसकी वजह से इसकी पूरी प्रोसीडिंग जो है वो प्रभावित हो सकती है। क्या रिएक्शन है?
देखिए, Brijesh Singh, त्रिभुवन सिंह, इनकी एक गैंग है और इस गैंग में जो जघन्य घटनाओं को अंजाम देने वाले एलिमेंट हैं और उनकी पीछे से पूरी पुश्तपनाही करने वाले भी राजनीति के गलियारे में प्रभावशाली लोग हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में कुंडेसर में जब मैं विधायक था और चुनाव हो रहा था, चुनाव प्रचार से लौटते समय मेरी गाड़ी पर आक्रमण किया गया। उस आक्रमण में चार लोग मारे गए। तीन लोग तो घटनास्थल पर ही, कामरेड कमला सिंह, झिंगुरी गुप्ता और कामरेड सुरेंद्र राय। बाद में एक और retire principal comrade Rameshwar Rai, जिनकी आंख में गोली लगी थी, उनकी भी बाद में मृत्यु हो गई। इस घटना में सेना के रिटायर कैप्टन जगन्नाथ सिंह घायल हुए। अब कितना दुर्भाग्यपूर्ण है कि उन्नीस सौ इक्यानवे की इस घटना में चूंकि अभियुक्तगण फरार थे, 24 साल तक Brijesh Singh कानून से भागे रहे, न्यायालय से पेरोल मिला था और भाग लिए।
और कानून को धोखा दे करके लगातार अपराध करते रहे। जब वो पकड़े गए भुवनेश्वर में, दिल्ली की पुलिस ने पकड़ा, तब वो लाए गए, उनके खिलाफ मामले खुले, उसमें कुंडेसर कांड भी खुला। लेकिन अपने धन बल, अपने राजनीतिक प्रभाव और अपने भय और आतंक का लाभ उठा करके उन्होंने गवाहों को तोड़ा। एक गवाह जो जीवित थे, घायल गवाह कैप्टन जगन्नाथ सिंह, अब नहीं रहे। उन्होंने गवाही दी कोर्ट में और पहचान भी कराई, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थिति यह है कि उस केस से वो छूट गए। और उसी उसी केस से नहीं, उनके खिलाफ 50 से अधिक मामले न सिर्फ उत्तर प्रदेश में बल्कि बिहार में, झारखंड में, महाराष्ट्र में, हिंदुस्तान के विभिन्न प्रांतों में, और अब तक सारे मुकदमों में अपने जुगाड़ से वो बचते रहे हैं। यहाँ तक कि महाराष्ट्र का वो जे जे हॉस्पिटल हत्याकांड, जिसमें दाऊद इब्राहिम के को अक्यूज्ड हैं ये, क्योंकि दाऊद इब्राहिम के भाई बहनोई की हत्या का बदला लेने के लिए हॉस्पिटल में पुलिस अभिरक्षा में जो घायल था आरोपी राकेश हल्दालकर, उसकी हत्या की गई। इनके सह अभियुक्त सुभाष ठाकुर की फांसी की सजा हुई, जो बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उसको आजीवन कारावास टिल डेथ में परिवर्तित किया। वो आज भी जेल में है। अजीब बात है कि सारे केस में बचते चले आ रहे थे। इस केस का भी ट्रायल गाजीपुर में शुरू हो गया, जिसका आपने वर्णन किया है, उसरी चट्टी हत्याकांड। ये 2001 में मुख्तार अंसारी की हत्या करने के उद्देश्य से Brijesh Singh, त्रिभुवन सिंह और उनकी गैंग ने अटैक किया था। उसरी यहाँ से 5 किलोमीटर दूर मऊ को जाने वाले रास्ते पर एक छोटी सी चट्टी है, गांव है। उसमें 9 इंजर्ड विटनेस जीवित हैं। घटना में कुल 3 लोग मारे भी गए थे। आज तक इस केस का ट्रायल रुका रहे, इसके लिए वो लगातार प्रयास करते रहे कि हमें ट्रायल न हो उससे पहले जमानत मिल जाए, ताकि हम गवाहों को फिर डरा धमका के खरीद लेंगे। और ऐसा हुआ। हाई कोर्ट में उनकी जमानत की अर्जी खारिज करते हुए बहुत सख्त फैसला लिखा था कि जिस मामले में 9 लोगों को गोली लगी है और जो आदमी इतने दिनों तक फरार रहा, 5 लाख का इनाम या अपराधी था, उसको कैसे जमानत दी जा सकती है। उसी में लास्ट में उन्होंने डायरेक्शन लिख दिया, 1 साल में इस मुकदमे का ट्रायल पूरा कर दिया जाए। अब Brijesh Singh इस ट्रायल से बचते रहे।
इसका ट्रायल पहले इलाहाबाद एमपी एमएलए कोर्ट में था। इलाहाबाद एमपी एमएलए कोर्ट ने कई बार गवाह उनके कोर्ट में जब प्रस्तुत हुआ तो उसने निवेदन किया कि मुझे धमकी दी जा रही है और कोर्ट ने उनको फिजिकल तलब किया, कोर्ट ने उनको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से तलब किया, लेकिन ये दोनों अभियुक्त न फिजिकल कोर्ट में एमपी एमएलए कोर्ट इलाहाबाद में हाजिर हुए और न वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से। और अपने आर्डर शीट में उन्होंने लिखा है इलाहाबाद एमपी एमएलए कोर्ट के तत्कालीन जज ने, जब एक निर्णय हुआ, कोर्ट बन गई, तो जैसे सारे मुकदमे अपने अपने जिलों में ट्रांसफर हो गए, ये भी मुकदमा इस जिले में ट्रांसफर होकर के आ गया। <laughs> अभी जिस कोर्ट में ये ट्रायल चल रहा था, चंद दिनों पहले मुख्तार अंसारी के विरुद्ध गैंगस्टर के एक मामले में 10 साल की सजा का आदेश हुआ है, उसी कोर्ट में ये चल रहा है। चूंकि इस मामले में अफरोज खान नामक एक गवाह, जो चश्मदीद गवाह था, उसने न्यायालय में ठोक के गवाही दी और बाकी उससे पहले 3 गवाह जो गुजरे हैं उन्होंने भी अपनी गवाही दी और उन्होंने ये तस्दीक किया कि अफरोज खां भी घटना के समय पिछली गाड़ी की अगली सीट पर बैठा था। अब 4 तारीखों से लगातार मुख्तार अंसारी तलब किए जा रहे थे। मुख्तार अंसारी तो न्यायिक अभिरक्षा में है और न्यायालय ही उनको बुला रहा है कि आइए केस में गवाही दीजिए, और अभियोजन उसको, प्रशासन शासन उसको नहीं प्रस्तुत कर रहा है। तो ये तमाम तरह की आशंकाएं बनती हैं और दरखास्तें पड़ी, कोर्ट ने आदेश भी किए। इसलिए आदेश किए कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने, माननीय उच्च न्यायालय ने अनेकों बार कहा कि मामले का जो भी चेयरपर्सन है उनके मामलों का शीघ्र निस्तारण हो, ट्रायल हो। हमारा ही मामला चल रहा है, हर 5 दिन, 4 दिन, 6 दिन पे डेट पड़ती है, हर तारीख पे मैं आता हूं, जाता हूं। ये श्रीमान जी लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से त्रिभुवन सिंह को पेश करने का हुक्म है, फिजिकल आना भी नहीं है कि कोई खतरे की बात है। और मन चाहता है Brijesh Singh कभी आते भी हैं तो जो वीआईपी ट्रीटमेंट उनको मिलता है वो आपके कैमरे उस दृश्य को कैद करते हैं। किसी भी तरह से उन्होंने कानून की बारीकियों का कोई फायदा उठाया है और एक आदेश ये प्राप्त कर लिया कि ये 31 साल के बाद जिस मुकदमे का ट्रायल शुरू भी हुआ और जिस घटना में 3 लोग मरे थे और जिस घटना में 9 और लोगों को गोली लगी है और उनके गवाहों को अभी वो पूरी तरह से तोड़ नहीं पाए हैं या उनको हटा नहीं पाए, एलिमिनेट नहीं कर पाए हैं, तो कोशिश है। वादी मुकदमा मुख्तार अंसारी हैं, मुख्तार अंसारी के खिलाफ सारे ट्रायल होंगे, लेकिन वादी के हैसियत से मुख्तार अंसारी Brijesh Singh और त्रिभुवन के खिलाफ जो मुकदमा है उसके ट्रायल में गवाही दे दें, ये कहां मंजूर है? उनको इसलिए खतरा है कि निष्पक्ष ट्रायल नहीं होगा कि यहां एमपी हैं Afzal Ansari और उनके भतीजे एमएलए हैं। और मैं अगर कहूं कि Brijesh Singh का सगा भतीजा सत्ताधारी दल से पार्टी की सरकार है देश प्रदेश में, <laughs> ये कितना न्यायालय में इस तरह की बात और बिना किसी पक्ष को सुने अपने पक्ष का आर्डर कराने में वो लोग सफल हो गए हैं।